जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। उम्मीद है आप और आपका परिवार बेहतरीन और उम्दा होगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आगाज करेंगे एक ऐसे टॉपिक जो सबसे चुनिंदा टॉपिक है दोस्तों पूरे CTET में। अब तक के इतिहास में मैं कहूंगा ये 48 पन्ने की स्लाइड जिसमें हम टॉपिक के साथ, देखिए टॉपिक पढ़ेंगे, साथ में टेस्ट भी लगाएंगे और लास्ट में हमने पूरा टेस्ट हमने समाहित कर लिया है। अगर पूरे वीडियो में देखा जाए तो क्वेश्चंस किस तरीके से, कहां से, कौन वर्ड से पूछे जाते हैं। एक ऐसी स्लाइड जो कहीं ना कहीं पूरे यूट्यूब पर आपको कवर कराएगी। क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं, इस तरीके का प्रश्न मिलेगा, एक इस तरीके का प्रश्न आता है, ऐसे प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ हम इन वर्ड्स को पढ़ने से पहले, यानी ध्यान दीजिएगा, हर चीज को बहुत अच्छे स्लाइड में पढ़ेंगे। पहले हम टॉपिक को पढ़ेंगे और क्वेश्चंस को करेंगे। क्वेश्चंस को करने से पहले क्या होना चाहिए दोस्तों, बताइए कि टॉपिक को पढ़ना चाहिए। टॉपिक में क्या है? गिद्ध है। टॉपिक में क्या है? मोर है, कबूतर है, कोयल है, बीवर है, कलचिड़ी, उल्लू, फाख्ता, मैना, दर्जिन, कठफोड़वा, कौवा, चील, बाज इत्यादि इत्यादि के सारे हमने क्वेश्चंस यहां पर सारे टॉपिक को ले लिया है और उसके क्वेश्चंस ले लिए हैं। तो एक बार जमकर शेयर कर दीजिएगा, मतलब अब तक के इतिहास में ये वीडियो आपको नहीं मिलेगी। मैं कहता हूं कि आप पेन और कॉपी ले लीजिएगा और इस टॉपिक को पूरा कवर करते हैं। चलिए देखिए क्वेश्चन का स्वरूप देख लीजिए, क्वेश्चन बाद में कराएंगे। क्वेश्चन कुछ इस तरीके से पूछा जाता है कि उस पक्षी का नाम बताओ जिसकी आंखें जो होती हैं वो मानव की तरह सामने होती हैं। हर पक्षी की आंखें आप देखते होगे लेफ्ट एंड राइट में होती हैं, लेकिन एक पक्षी ऐसा है जिसकी आंखें मनुष्य की तरह सामने होती हैं। फिलहाल आपको अभी बताना नहीं है कौन सा पक्षी झटके से गर्दन घुमाता है, कौन सा पक्षी ऐसा है जो जीभ यानी अपने पैरों पर पेशाब करता है, ठीक है ना। चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सारे बहनों सा, सारे स्टूडेंट्स में आप जो है शेयर कर दीजिएगा, हर बहन हर भाई। और इस टॉपिक का जो सबसे पहला जो है पॉइंट होगा वो होगा मोर, क्योंकि पिछली बार मोर से प्रश्न जो है ऑनलाइन पेपर में बहुत पूछे गए और इस बार पेपर का पैटर्न थोड़ा सा चेंज हो रहा ऑनलाइन से ऑफलाइन। आइए देखिएगा क्वेश्चन कैसे आते हैं और क्वेश्चंस हर चीज को ज्यादा नहीं पढ़ेंगे, हर चीज को बहुत कम और हर चीज के क्वेश्चंस भी कर लेंगे, ठीक है। हर चीज की बात कर लेंगे चाहे वो गिद्ध हो। तो आइए मोर को डालिएगा और मोर को यहां पर डालने से पहले आपको बता दें कि मोर से तीन फैक्ट ही पूछे जाते हैं। पहला, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन है जो दुनिया में छोटा बच्चा तक जानता है, है ना। <laughs> दुनिया में छोटा बच्चा तक जानता है कि यहां भारत जो है हमेशा हाईलाइट रहता है। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। Peacock is the national bird of India. अगर बात करें कौन सा मोर, मोर तो बहुत कैटेगरी के हैं, नीला भी होता है मोर और सफेद भी होता है, गोल्डन भी होता है, कई तरीके के मोर होते हैं। तो हमेशा याद रखना है कि नीला मोर जो है, पक्षी जो है आप देख रहे हो, ये क्या है, नेशनल बर्ड ऑफ इंडिया है।
नीले मोर को भारत का राष्ट्रीय पक्षी राष्ट्रीय पक्षी माना जाता है और इसका डेट बहुत एग्जाम में पूछा जाता है, जो आगे हमने क्वेश्चन लिया हुआ है। आपसे कहता है मेरे लाल, कहता है कि ये बताओ कि राष्ट्रीय पक्षी अगर मोर है तो इसको संविधान में दर्जा कब प्राप्त हुआ है? मैं कहता हूं अगर संविधान की बात करें तो 26 जनवरी 1963 का एक ऐसा दिन है जिसको हमने राष्ट्रीय पक्षी के रूप में दर्जा दिलाया। किसको? नीले मोर को दिलाया। ठीक है, कोई डाउट, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। एक क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ट्रेंड होता है, ये वाला क्वेश्चन ट्रेंड होता है, आप पढ़िएगा, जवाब दीजिएगा कि भाई ये बताओ कि मोर को भारत का राष्ट्रीय पक्षी कब घोषित किया गया था। एक बार सबसे तेज कमेंट बताइए करके कि आंसर क्या होगा। आप सब बढ़िया बढ़िया है, तैयार है ना? चलिए देखिए, when was peacock declared as the national bird of India, यानी जो हमारा नीला मोर है वो राष्ट्रीय पक्षी अगर घोषित हुआ है तो आपको ये पता होना चाहिए कि राष्ट्रीय पक्षी जो है 26 जनवरी, क्या है, 26 जनवरी 1963 को अगर हुआ है तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू के साथ जाएगा, विकल्प टू हमारा यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। मोर से इससे ज्यादा फैक्ट एग्जाम में नहीं पूछे जाते हैं, ये बात आप दिमाग में बैठा लीजिएगा। ठीक है, आते हैं अगले पक्षी पर, और जो हमारे हैं महाशय गिद्ध महाशय। गिद्ध महाशय तीन तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछते हैं। गिद्ध महाशय क्या करते हैं, तीन तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में पूछते हैं और वो सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग में रहते हैं। चलिए देखते हैं इनके तीन से चार तरीके के क्वेश्चंस कौन से हो, तक, हो सकते हैं, समझिए। देखो, पहली बात तो मैं बता दूं कि भारत में दुनिया का एकमात्र ऐसा जो है देश है भारत, जहां पर एक तरीके के, यानी अब तो गिद्ध अगर देखा जाए तो है ही नहीं, या एक दो अगर मिल जाते हैं पहाड़ी इलाके में तो मिल भी जाते हैं, आज भी मिल रहे हैं, ठीक है ना, एक एक मिल रहा है। फिलहाल क्या है कि भारत में जो गिद्ध है, ये हमेशा आपको याद रखिएगा कि भारत ही ऐसा देश है जहां पर गंजे सिर के, यानी गंजा सिर कहां मिलता है, गिद्ध का गंजा सिर। तो हमेशा याद रखना है कि जो बाल नहीं होते हैं, पक्षियों के आपने देखे होंगे कि हमेशा बाल होते हैं उनकी जो है त्वचा पर, तो गिद्ध ही ऐसा है, जो भारत ही ऐसा देश है जहां पर गंजे सिर वाले गिद्ध पाए जाते हैं। तो क्वेश्चन में भी पूछ चुका है कि कौन सा ऐसा देश है जहां पर गंजे सिर वाले, यानी गंजे वाले जो है क्या है, जिनके बाल नहीं होते हैं, वो है यानी गिद्ध पाए जाते हैं, तो भैया भारत है। तो फिलहाल यहां पर आपको जान लेना है, एक पक्षी का नाम डालना है, गिद्ध डालना है, और गिद्ध से क्या बनते हैं क्वेश्चंस। कहता है कि गिद्ध मरे हुए जानवर को खाकर पर्यावरण को स्वच्छ रखते हैं। आप अगर पहले अगर आप अपने दादा दादी से पूछो, अगर हो या विद्यमान ना हो या कोई पूर्वज हो गांव में, तो याद याद रखिएगा कि जैसे ही जानवर कोई मरता था, गाय भैंस मरती थी, उसको सड़क के किनारे फेंक दिया जाता था, है ना, जहां पर कोई नहीं जाता था। गिद्ध क्या करते थे, इंतजार करते थे और लगभग लगभग मुझे लगता है कि एक मिनट के अंदर वो पूरी गाय भैंस खत्म हो जाती थी, यानी खत्म। ये क्या था, ये एनवायरमेंट के लिए बहुत अच्छा था कि कोई भी जानवर सड़ने से पहले ही खत्म हो जाए, तो उस सड़न को बचाने के लिए क्या करते थे, गिद्ध जो है अपना भोजन, अपना शिकार बना लेते थे, ठीक है।
इसलिए क्या होता था कि अगर गिद्ध जो है मृत जानवर को खाएँगे तो इन्वायरमेंट हमारा स्वच्छ रहेगा। तो एक क्वेश्चन यहाँ पर यह बनता है कि इसलिए हम इसे प्रकृति का सफ़ाई करता कहते हैं। गिद्ध को क्या कहते हैं भैया? प्रकृति का सफ़ाई करता कहते हैं। इस चीज़ को यहाँ पर याद रखना है। बताओ बात याद याद रही, रहेगी आपको कि नहीं रहेगी? समझ में आया? चलिए। हाँ। एक बार हमें कमेंट करके यह भी बता दीजिए सारे बच्चे कि बाघ संरक्षण, वो गिद्ध संरक्षण परियोजना, जैसे बाघ संरक्षण परियोजना 1973 मारते उन्नीस सौ तिहत्तर, ऐसे ही एक गिद्ध संरक्षण परियोजना आई थी, वो कब आई थी? चलिए अब यहाँ पर देखिएगा, एक क्वेश्चन भी अभी दो क्वेश्चन करेंगे, यहाँ से दो क्वेश्चन करेंगे, एक और दो, ठीक है? पहले एक पॉइंट और कर लेते हैं, गिद्ध क्यों नहीं दिखाई देते, क्वेश्चन ये भी आता है। देखो एक्चुअल में क्या हुआ कि जब गिद्ध जो है इन पशुओं को खा रहे होते थे तो एक समय ऐसा आया कि पशुओं को, यानी अगर हमारी भैंस है, अगर हमारी गाय है और गाय को कोई तकलीफ़ है, गाय को बड़ा जो है क्या हुआ, दर्द है, असहनीय दर्द है, तो हमने गाय को इंजेक्शन लगाया। तो गाय के इंजेक्शन जब हमने इंजेक्ट किया तो उस इंजेक्शन में डाइक्लोफेनिक क्या था, साल्ट था। जब डाइक्लोफेनिक साल्ट था तो वो गाय के या भैंस के पूरी बॉडी में पहुँच गया। अब गाय भैंस तो मर गई, ठीक है ना, गाय भैंस मर के पहुँची सड़क के किनारे, गिद्ध इनका इंतज़ार कर रहे थे, ठीक है ना। तो जब ये डाइक्लोफेनिक उनके शरीर में गई, यानी गिद्ध के शरीर में गई, तो कहीं ना कहीं ये विलुप्त कगार के तरफ़ चले गए, यानी इनकी भी मौत होने लगी क्योंकि मांस अच्छा नहीं मिल रहा था। रीजन था दोस्तों, क्या रीजन था? डाइक्लोफेनिक जो है दवाई। गिद्ध के मरने का कारण पूछा जाए तो डाइक्लोफेनिक दवाई आपको मारना है, यहां पर आपको याद रखना है। चलिए एक क्वेश्चन कर लेते हैं और क्वेश्चन में सबसे पहला क्वेश्चन ये करेंगे, सबसे पहला प्रश्न ये करेंगे, ध्यान दीजिएगा, सबसे पहला प्रश्न करेंगे कि गिद्ध जो कुछ साल पहले भारतीय ग्रामीण इलाकों में बहुत आम हुआ करते थे, ठीक है ना, आजकल बहुत कम देखे जाते हैं, तो इसके लिए जिम्मेदार कौन है? पहला ऑप्शन है कि नई आक्रामक प्रजातियों द्वारा उनके घोंसले स्थलों का विनाश करना, मवेशी मालिक द्वारा अपने रोगग्रस्त मवेशियों के इलाज, यानी रोगग्रस्त मवेशी एक ही है पूरा, रोगग्रस्त मवेशियों के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवा, उनके लिए उपलब्ध भोजन की कमी या उनके बीच एक व्यापक लगातार और घातक बीमारी। मैं यही तो आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर ग्रामीण क्षेत्र में, भारतीय ग्रामीण क्षेत्र में अगर गिद्ध पहले बहुत आम हुआ करते थे तो आज क्यों नहीं दिखाई देते? आज इसलिए नहीं दिखाई देते हैं क्योंकि रीजन क्या है, one of the reason, most reason अगर देखा जाए कि डाइक्लोफेनिक जो मवेशी के जो क्या थे? मवेशियों के मालिक थे, यानी जानवर के मालिक अगर हम हैं, हमने दे दी दवा मवेशी को कि भाई ये सही हो जाए और वो जानवर मर गया, और खाया किसने? गिद्ध ने। अब यहीं पर मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि मवेशी जो मालिक यानी मवेशी मालिक के द्वारा अपने रोगग्रस्त यानी जो रोगग्रस्त से रोग से पीड़ित थे जो भी जानवर, उनके इलाज के लिए जो दवा दी गई और उससे वो पशु मर गए, और उस पशु से मरने के बाद उनका सेवन किसने किया? गिद्ध ने किया। वो भी किडनी की वजह, किडनी फेल्योर की वजह से मर गए। आंसर हमारा बी ऑप्शन होगा, medicine used by cattle owners to treat their diseased cattle, option number two हमारा राइट होगा। एक क्वेश्चन गिद्ध से और पूछा जाता है, एक क्वेश्चन गिद्ध से और पूछा जाता है, ध्यान देना यहाँ पर क्वेश्चन आप जरा जवाब दीजिएगा, कमेंट करिएगा, आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया, चलिए बताइए, जवाब दीजिएगा, आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया, चलो ठीक है, अच्छा ठीक है, ओके। देखिए बहुत आसान था, मैंने आपको शुरू में क्वेश्चंस कराया कि निम्नलिखित में कौन सा जीव अपने पैरों पर पेशाब करता है। एक्चुअल में हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं वो वल्चर पढ़ रहे हैं, और वल्चर को हमने देखा कि भैया गिद्ध। ये क्वेश्चन एग्जाम में जब डेढ़ सौ क्वेश्चंस के बीच में आ जाता है ना, तब दिक्कत करता है। तो याद रखना है कि अपने पैरों पर पेशाब कौन करता है, तो एकमात्र पक्षी याद रखिएगा ये वल्चर करता है, जो प्रकृति का सफाई करता है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले पॉइंट की तरफ, और अगला पॉइंट यहाँ पर है, ये लास्ट पॉइंट है। इसके बाद एक चैप्टर देखते हैं नया पक्षी जिसका नाम है कठफोड़वा, जो बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। इसको कौन नहीं जानता, समझिएगा कि चील बाज गिद्ध, गिद्ध पढ़ रहे हैं तो चील बाज को हमने साथ में ले लिया, चील आगे पढ़ाएँगे। चीलबाज को हमने साथ में इसलिए ले लिया क्योंकि गिद्ध भी इसमें शामिल है। हम लोगों से यानी मनुष्य की तुलना की अगर मैं बात कर लेता हूँ, यानी अगर देखा जाए आम लोगों से जितने भी हम लोग हैं, इन लोगों की बात करें, अगर ये दूरी इतनी देख पाते हैं तो गिद्ध कितनी देखेगा बताइएगा। गिद्ध दोस्तों इतनी देखेगा, मतलब व्यक्तियों की तुलना में, हम और आपकी तुलना में गिद्ध, चील, बाज तीन ही ऐसे पक्षी हैं जो चार गुना दूरी ज्यादा देख सकते हैं। मनुष्य की तुलना में चार गुना दूरी ज्यादा देखने वाले कौन से तीन पक्षी हैं? कमेंट बॉक्स में तेजी से लिखिएगा। आंसर क्या होगा? चील, बाज और गिद्ध कितना देखते हैं? चार गुना देखते हैं। बोलो कोई समस्या नहीं होनी चाहिए दोस्तों। आइए अगले फैक्ट पर डालिएगा। चैप्टर का नाम है कठफोड़वा। नोट करिए, हेडिंग डालते चलिएगा। चैप्टर का नाम है कठफोड़वा, बहुत बढ़िया, कठफोड़वा चिड़िया। क्या डालेंगे? कठफोड़वा चिड़िया। लॉक कीजिएगा फटाफट। हाँ, सारे क्वेश्चंस भी कराएँगे, लास्ट में क्वेश्चंस लिए, बीच में क्वेश्चन लिए हैं, कितना आएगा? 48 स्लाइड, 48 पन्नों की वीडियो है ये। चलिए देखिए, देखिए दोस्तों, कहते हैं कि कठफोड़वा चिड़िया चिड़िया क्या होती है? आपने कठफोड़वा चिड़िया देखा होगा, कुछ इस तरीके की होती है। मैं आपको बता देता हूं, कठफोड़वा चिड़िया के कई रंग होते हैं। जो आपके यहां एक आपने चिड़िया देखी होगी, बहुत आम होती है। इसके सिर पर आपने देखा होगा वो मुकुट होता है, देखा है, ऐसा मुकुट होता है, ठीक है। और यहां पर धारियां होती हैं, उसकी लंबी चोंच होती है। याद आया कुछ? याद आया ना दोस्तों? बहुत लंबी चोंच होती है और वो जमीन खोदा करती है, देखा होगा कीड़ों को खाने के लिए। वही चिड़िया है, बस इसका रंग थोड़ा सा अलग है, क्योंकि कबूतर सफेद भी होता है, नीला भी होता है, मोर सफेद भी होता है और नीला भी होता है, समझो इस चीज को। तो वो जो चिड़िया है वो यही है। जो वो आप चिड़िया देखते थे ना मुकुट वाली, वो चिड़िया क्या करती है, जैसे ये नीम का पेड़ गया, नीम का पेड़ गया, ऊपर जाके क्या हुआ कि ये पेड़ जो है पत्तियों में डिवाइड हो गया, यानी इस तरीके से हो गया। लेकिन क्या करता है ये पक्षी, यहां इन शाखाओं पे घोंसला नहीं बनाएगा, ये पक्षी करता क्या है, तने में घोंसला बनाता है। तना, तना मतलब ये वाला मजबूत हिस्सा, जहां से आप लकड़ी को निकालकर तखत बनवाते हो, मेज बनवाते हो, कुर्सी बनवाते हो, ये नीचे वाले हिस्से में या तने वाले हिस्से में क्या करता है, छेद करता है। कैसे करता है, चोंच से छेद कर रहा, देखो ऐसे कर रहा। और ये जब छेद, जब तक छेद करता है तब तक यहां, यानी जब तक वो पूरा हो ना जाए और उनके अंडे उसमें आ ना जाए। बच्चों के लिए इतनी मेहनत करने वाली चिड़िया तने में छेद करती है, तो समझो कि उसकी चोंच कितनी मजबूत होगी। तो आप याद रखिएगा, कठफोड़वा चिड़िया पेड़ों के तने में छेद करके उसमें छिपे कीड़ों को खाती भी है, अपना घोंसला पेड़ के तनों में ही बनाती भी है। यानी जिस समय छेद कर रही होती है तो दो काम होते हैं, एक तो कीड़ा भी खा लेती है, पेट भी भरती है, दूसरा तनों में ही अपना घोंसला बनाती है। कठफोड़वा, कठ, कठ माने काठ, समझ लो ना, कठ माने काठ, किसका, लकड़ी, लकड़ी को ही बोलते हैं। फोड़वा फोड़ देती है, समझ रहे हो ना, कट तने को ही फोड़ कर घोंसला बना दे, वही कठफोड़वा है। तो ये क्या हो गया, कठफोड़वा पेड़ के तने में छेद बनाता है और वहां छिपे हुए कीड़े खाता है, मतलब वही दो बार बात। चलिए आते हैं एक अगले चैप्टर पर, जिसका नाम है, अगला पॉइंट है दर्जिन चिड़िया। दर्जिन चिड़िया को कहा जाता है टेलर बर्ड, नोट कर लीजिएगा, टेलर बर्ड, टेलर बर्ड कहा जाता है, ठीक है। ये टेलर बर्ड क्या है, ये टेलर बर्ड है दोस्तों, ये टेलर, जैसे हम अपने कपड़े कहां सिलवाएंगे, तो जो हमारा प्रिय टेलर होगा हम उससे सिलवाएंगे, ठीक है ना, क्योंकि वो हमारा, हमारे कपड़े का ख्याल रखता है, वो हमारे पैंट और शर्ट को सिलेगा, ठीक है। जो भी कपड़े होते हैं वो एक टेलर सिलता है, क्लियर बात है ना। यहां पर क्या है कि टेलर वर्ड को ही दर्जिन। अब ये बताओ, टेलर को इंग्लिश में, हिंदी में क्या कहते हैं, दर्जी।
इसका फीमेल वर्जन क्या होगा? दर्जिन। मास्टर का मास्टराइन बोल देते हैं, है ना? तो समझ रहे हो ना? तो यहाँ पर क्या है? पंडित का पंडिताइन, ठाकुर का ठकुराइन, है ना? यहाँ पर क्या है कि दर्जी का दर्जिन कर दिया, और दर्जिन अगर कर दिया तो ये चिड़िया दर्जिन है, ये बड़ी छोटी सी चिड़िया होती है। और ये क्या करती है दोस्तों, ये ऐसे एक पत्ता ये लिया, एक पत्ता ये लिया, समझिए मेरी बात, यहाँ पर एग्जांपल दे रहा हूँ, एक पत्ता ये लिया, एक पत्ता ये लिया, और उसी पत्ते, उसी पेड़ के पत्ते में ऐसे यहाँ पर उसने क्या कर दिया, यहाँ पर उसने अपने चोंच से इन पत्तों को सिल दिया, यहाँ पर भी सिल दिया, तो ये क्या हो गई, ये एक थैली हो गई। यानी ये माइक जो है, ये माइक किसमें है अभी, थैली में है, इसी थैली में वो अंडे रखती है। मतलब दर्जन चिड़िया क्या करती है, अपनी नुकीली चोंच से, इस चोंच से, ठीक है ना, हुक जैसी चोंच से दोस्तों पत्तों को सीकर अपना घोंसला बनाती है। The tailor bird makes its nest by stitching leaves from it pointed, क्या है, बीक, यानी चोंच से, अपनी नुकीली चोंच से घोंसले को तैयार करती है, सीती है। नाम सिलने की वजह से नाम हो गया टेलर बर्ड, दर्जन चिड़िया। बात क्लियर हो गई। चलेंगे अगले फैक्ट पर। अगले फैक्ट पर चलेंगे। यहाँ पर आता है सकरखोरा, ठीक है। सकरखोरा के दो पॉइंट आपको हम बताएँगे जो एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछा जाता है। एक चीज और है यार, मैं बता देता हूँ, क्या तुमने कभी ध्यान दिया है कि पक्षियों के उड़ने, चलने और गर्दन घुमाने के कई तरीके अलग हैं? ये कोई फैक्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ कि जो पक्षी उड़ता है उसका एक अलग, जैसे किसी भी पक्षी की कैपेसिटी अलग-अलग होती है, चील गिद्ध बाज की अलग होती है, मैना कौवा कबूतर की अलग होती है। इन तरीके से अब गर्दन घुमाने का तरीका भी अलग होता है। कोई धीरे से गर्दन घुमाता है, कोई तेज से, जैसे मैना झटके से गर्दन घुमाती है, उल्लू चारों तरफ गर्दन घुमा लेता है 270 डिग्री। इस तरीके से गर्दन घुमाने का तरीका, उड़ने का तरीका, चलने का तरीका भी बहुत अलग होता है। आइए चैप्टर का नाम डालते हैं सकरखोरा। सकरखोरा क्या है मेरे लाल? सकरखोरा एक पक्षी है। क्या है? सकरखोरा एक पक्षी है। मैं कमेंट बॉक्स में भी देख रहा हूँ, बताओ, कमेंट बॉक्स में देख लेता हूँ एक बार। सारे बच्चे यहाँ पर कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई समस्या तो नहीं है, आवाज तो क्लियर है? ठीक है, आवाज क्लियर है। चलिए देखिए, सकरखोरा आप पक्षी जो देख रहे होगे, आपने देखा होगा इस पक्षी को ज्यादातर आपने फूल के अंदर अपनी चोंच को डालते हुए देखा होगा, फूल के अंदर अपनी चोंच को डाल के देखता, डाल, डालते हुए देखा होगा, जिससे उसका मधु मिल जाए, और ये मधु का जो है क्या करती है, मधु का पान करती है, यानी शहद का पान। सकरखोरा अपना घोंसला किसी छोटे पेड़ या डाली पर लटकता हुआ, ये चिड़िया इंजीनियरिंग वाली चिड़िया है, यानी दुनिया, दुनिया की बात अगर करें, यानी देश की अगर मैं बात कर लेता हूँ, पूरे भारत की छोड़ो, वर्ल्ड में इंजीनियर चिड़िया किसे कहा जाता है, इसी को कहा जाता है। क्योंकि मैं आपको बता देता हूँ कि इसका घोंसला ही बड़ा सुंदर होता है। इसका घोंसला देखिए आप, ये घोंसला है। चिड़िया के कई रंग होते हैं, हो सकता है कोई चिड़िया गोल्डन कलर की हो, हो सकता है कोई चिड़िया वैसी हो। तो सकरखोरा जो चिड़िया है वो एक पहली इंजीनियरिंग वाली चिड़िया है, यानी ये इंजीनियर चिड़िया है। हमने टेलर वर्ल्ड देखा, अब हम इंजीनियर देख रहे हैं। तो ये क्या है दोस्तों, ये एक ऐसा झाड़ी से लटकता हुआ घोंसला। तो क्वेश्चन में हमेशा याद रखिए, अभी मैं क्वेश्चन आगे कराऊँगा, देखता हूँ आपके अंदर कितना दम है। तो क्वेश्चन में क्या पूछता है, उस चिड़िया का नाम बताओ जो झाड़ी से लटकता हुए लटकते हुए घोंसले का निर्माण करती है और उसमें बच्चे को जन्मती है। तो झाड़ी से लटकता हुआ घोंसला अगर होगा, देखिए घोंसला तो एक ही लटकता हुआ होता है जो दुनिया में एक चिड़िया बनाती है, और किसी का लटकता हुआ घोंसला नहीं होता है। बात बाकी तो सब शाखाओं पे, तने में, हर जगह बनाते हैं। तो केवल यही चिड़िया ऐसी है जो जितनी भी आंधी आ जाए, तूफान आ जाए, इसका घोंसला गिरता ही नहीं है। इसका घोंसला भैया गिरता ही नहीं है। इसके घोंसले में बाल होते हैं, घास होती है, टहनियाँ, सूखे पत्ते, कपड़ों के चीथड़े होते हैं जो हम लोग फेंक देते हैं अक्सर कर, मकड़ी के जाले जैसे बने होते हैं और बड़ा अच्छी तरीके से डेकोरेट करती है। हो कभी-कभी तो ये अपने कई जो है इसके वो हो जाते हैं, खंड हो जाते हैं, मतलब उनके बच्चे निकल के झांकते भी हैं। तो इसलिए ये चिड़िया है सकरखोरा। आते हैं अगले फैक्ट पर, चलिए। हाँ, इसको सनबर्ड भी कहते हैं, जो भी बच्चा यहाँ पर याद रखे। गौरैया की बात कर रहे हैं तो गौरैया से प्रश्न क्या बन सकते हैं मेरे लाल? देखिए, गौरैया की बात अगर करते हैं तो गौरैया चिड़िया जो है ये बहुत अच्छी चिड़िया है। इसको कहा जाता है घर की चिड़िया। क्या कहा जाता है? घर की चिड़िया कहा जाता है। बहुत सुंदर, ये घर की चिड़िया है, यानी गौरैया अपना घोंसला कहीं भी बना लेती है, क्योंकि ये है घर की चिड़िया, यानी घर की मालकिन होती है। यानी जैसे अलमारी के ऊपर, आईने के पीछे और दीवार पर। अलमारी के ऊपर कौन बनाता है? तो भैया घर की चिड़िया है जो घर में रहेगी, अलमारी केवल घर में दिखेगी। शीशे के पीछे कौन बनाएगा? शीशे के ऊपर कौन बनाएगा? तो ये क्या है? आईने के पीछे, दीवार पर, ये सब घर की चिड़िया ही बना सकती है, जिसका नाम है गौरैया, स्पैरो। आइए एक क्वेश्चन कर लेते हैं और क्वेश्चन आ गया है आपकी स्क्रीन पर। सबसे तेज आंसर किसका होगा? चलिए बताइए, सबसे तेज आंसर किसका होगा? बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत आवाज आपकी क्लियर आ रही है, आवाज आपकी क्लियर आ रही है, मैं कहता हूँ कोई दिक्कत नहीं है। चलो, इन चिड़ियों की बात अगर करें, जो गौरैया आप चिड़िया देख रहे हो, ये चिड़िया क्या है? ये विलुप्त हो रही है, धीरे धीरे कम हो रही है, क्योंकि घरों में अब ये चिड़िया देखने को नहीं मिलती है। अब बात आती है इस क्वेश्चन की कि कौन सा पक्षी अपना घोंसला अलमारी के ऊपर आईने के पीछे बनाता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, which word makes it nest behind the mirror. Behind the mirror मतलब शीशे के पीछे, आईने के पीछे बनाती है, तो यह है स्पैरो है, ऑप्शन नंबर हमारा बी लॉक हो जाएगा। आएँगे फैक्ट नंबर नेक्स्ट पर। एक चिड़िया आपने देखी होगी, इसको कहा जाता है मैना। आपके यहाँ इस चिड़िया को मैना के अलावा क्या कहा जाता है, जरा बताओ।
जो, जो भी बहन जो भी भाई हैं, बहुत अलग-अलग क्षेत्रीय भाषा में इस चिड़िया को, क्योंकि ये तो आम चिड़िया है, आपके बाहर मिल जाएगी। अब आप कहोगे कि अरे यही मैना है क्या? मैं कहता हूँ यही मैना है। ये मैना ही दोस्तों चिड़िया है। इसको आपके यहाँ क्या बोलते हैं? बड़ा अलग-अलग नाम से, कभी-कभी तो हँसी आ जाती है, है ना। चलिए बताइए इस चिड़िया को आपके यहाँ क्या बोलते हैं? मैं एक बार कमेंट बॉक्स में ले लेता हूँ। वॉइस क्लियर है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इस चिड़िया को आपके यहाँ क्या बोलते हैं? सबसे पहला बात, फिर मैं आगे चलता हूँ। बहुत सुंदर। गुरगल, बुलबुल, बुलबुल थोड़ी ना बोलते होंगे। चलो भाई, मैना, सोन चिड़ैया, बहुत बढ़िया। गुल गुलिया, ठीक है, एक नाम आ रहा है। घुरसल, अच्छा एक नाम आ रहा है घुरसल, मैना, यही ना, ये सब नाम आ रहे हैं जी, क्षेत्रीय भाषा के आम नाम है। आइए, मैना झटके से पहला पॉइंट ये यहाँ पर आता है, मैना झटके से अपनी गर्दन आगे पीछे करती है। एकमात्र चिड़िया ऐसी बता दो, क्वेश्चन में आती है कि पक्षी ऐसी कौन सी प्रजाति है। जब दुनिया, जब आप देखते हो कि CTET के दुनिया भर के पेपर आप सॉल्व करते हो तो वहाँ पर एक पॉइंट आता है कि CTET जो 2011 से पेपर पूछ रहा है उसमें कहता है कि कौन सी पक्षी की प्रजाति है जो झटके से अपनी गर्दन को पीछे घुमाता, यानी गर्दन को इधर उधर घुमाता है, तो आंसर मैना ही होता है। यहाँ पर आपको याद रखना है, the myna moves her neck back the forth with a jerk, यानी मैं कह सकता हूँ झटके से यहाँ पर अपनी जो है गर्दन को घुमाने वाला पक्षी केवल मैना ही चिड़िया है। आइए अगला चैप्टर का नाम है, यानी अगला पक्षी है हमारा फाख्ता। देखिए हमने ऊपर वर्ड सी केवल डाला है, लेकिन आपको कैसे हेडिंग डालनी है, पक्षी का नाम हेडिंग ही डालना है, फाख्ता डालना है। तो क्वेश्चन करने के लिए कितने भाई बहन हमारे तैयार हैं इस वीडियो में, जरा हमें बताइए। क्वेश्चन करने के लिए कितने भाई बहन हमारे तैयार हैं? चलो भाई बताओ। देखो यहाँ पर क्या है, वर्ड्स में पक्षी में फाख्ता क्या है, ये फाख्ता है दोस्तों। इसको भी आपके यहाँ अलग-अलग नाम से जानते होंगे। यानी पहला तो नाम आप देखते होंगे कि इसको फाख्ता कहते हैं, दूसरा का नाम इसको देखते हैं ये भी कहते होंगे, ठीक है ना। तीसरा नाम इसको कबूतर का के परिवार की सदस्य भी कहते हैं। लेकिन आपको मैं बता दूँ कि फाख्ता को याद करने का बड़ा अच्छा तरीका है और CTET में सबसे ज्यादा इस पक्षी को पूछा गया। फाख्ता, अगर आपको ये बताओ ये कांटे लग जाएँ तो आपका ट्रिक देखिए, अगर आपको ये कांटे लग जाएँ तो ये क्या होगा, आपका हाथ जो है फाड़ देगा। कांटे क्या करेंगे, प्यार तो नहीं करेंगे आपसे, कांटे आपके हाथ को फाड़ देंगे।
है ना? तो वहाँ से आप कहीं ना कहीं इसको कोरिलेट कर सकते हो, फाड़ यानी फाख्ता। तो यानी फाड़ यानी फाख्ता, तो फाख्ता जो है हमेशा कांटों के बीच में घोंसला बनाता है और ये कैक्टस के कांटे होते हैं, या फिर ये दोस्तों मेहंदी की मेड़ पर बनाता है घोंसला, मेहंदी के पेड़ों पर बनाता है घोंसला। हमेशा इन चीज को याद रखना। बहुत सुंदर, सारे पढ़ाएँगे, कलचिड़ी से लेकर सब कुछ पढ़ाएँगे। आइए पहले उल्लू से मिलते हैं, पहले उल्लू से मिलते हैं, फिर चलते हैं सब पर। बहुत सुंदर, हाँ देखो इसको पड़की भी बोलते हैं, बहुत सुंदर है, इसको पड़की भी बोलते हैं, ठीक है, पड़की। चलिए अगले पॉइंट, पॉइंट पर आएँगे, हेडिंग डालिएगा उल्लू। उल्लू से तीन से चार क्वेश्चन आते हैं। पहला, ऐसा कौन सा पक्षी है जो मनुष्य की तरह आगे की सामने की तरफ देख सकता है, जिसकी आँखें दोनों सामने की तरफ होती हैं? क्वेश्चन भी कराएँगे। तो देखिएगा उल्लू ही एक ऐसा पक्षी है जिसकी आँखें हमेशा उनके चेहरे पर होती हैं सामने की तरफ। बात बाकी कोई भी पक्षी ले लीजिए, उनके लेफ्ट एंड राइट में एक पीछे होगी आँख, है ना, लेकिन यही एक ऐसा पक्षी है जो क्या करता है, सामने की तरफ होती हैं। चलिए आइए, उल्लू तो अपनी गर्दन पीछे तक घुमा सकता है, और कितना घुमा सकता है, 270 डिग्री। देखो कभी 360 आ जाए तो 360 भी मार देना, लेकिन 360 नहीं होता है, ये लगभग में होता है। मैं आपको बता देता हूँ, the owl can rotate its neck backwards to a large extent. मैं कह सकता हूँ दोस्तों कि पक्षी जो है एकमात्र उल्लू है, ये अपनी गर्दन को घुमा सकता है, यानी पीछे देखने के लिए एक ही जगह बैठकर। अब देखिएगा, उल्लू की आँखें मनुष्य की तरह सीधी होती हैं। फैक्ट लिखते जाइए तुरंत। उल्लू की आँखें जो है मनुष्य की तरह केवल सीधी होती हैं। मैंने कहा एकमात्र पक्षी है, इसको याद रखना है मेरे लाल कि भैया एक ही ऐसा पक्षी जो सामने देख सकता है। उल्लू सुनसान जगह में रहता है। आपने देखा होगा कि आपके नीम के पेड़ पर उल्लू बहुत कम दिखाई देते होंगे, या होंगे भी तो आपको यानी जहाँ होंगे वहाँ घर नहीं बने होंगे, देखा होगा आपने। तो उल्लू जो होते हैं वो हमेशा सुनसान जगह पर रहते हैं, सूखे पेड़ों पर अपना घोंसला बनाते हैं, रात्रि में जागते हैं, इसीलिए इनको कहा जाता है रात्रिचर प्राणी। क्या कहा जाता है? रात्रिचर प्राणी कहा जाता है। और जो रात्रिचर प्राणी होते हैं वो हर चीज को किस रंग में देखते हैं? काले और सफेद, यानी काला और सफेद में ही उसको देखते हैं। इस चीज को आपको याद रखना है। वो वस्तु को केवल दो ही रंगों में देखते हैं, काली वस्तु या सफेद वस्तु। फिलहाल यहाँ पर फैक्ट आपको याद रखना है, उल्लू सुनसान जगह में रहता है, निवास क्षेत्र सूखे पेड़ हो सकता है, सुनसान में पड़े हुए पौधे जो पेड़ खड़े हुए वहाँ हो सकता है, घरों के आसपास देखने को नहीं मिलते हैं। उल्लू अपनी गर्दन को लगभग दोस्तों घुमा सकते हैं, लेकिन याद ये रखना है 360 नहीं, मैक्सिमम 270 से 275 डिग्री। ठीक है, यहाँ पर एक फैक्ट और जोड़ूँगा, क्या है, एक फैक्ट और जोड़ूँगा दोस्तों। चलिए, बहुत सुंदर, हाँ चलो क्वेश्चन में उसको पूरा करा देंगे उल्लू से। आइए क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर फैक्ट नंबर नेक्स्ट, चैप्टर का नाम है इंडियन रॉबिन। इसको हिंदी में कहा जाता है क्या? इसको हिंदी में कहा जाता है कलचिड़ी। नोट कर लीजिएगा, एक हेडिंग डालिएगा इंडियन रॉबिन या कलचिड़ी। फटाफट हेडिंग डालिएगा मेरे लाल, सारे बच्चे यहाँ पर देख रहे हैं कलचिड़ी को। चलो भाई बहुत सुंदर। <laughs> सर हमारे यहाँ उल्लू को कुछ कुचवा कहते हैं, मेरे को नहीं पता यार, इतनी जबरदस्त वाली कोई है तो नहीं यहाँ पर? किसी को वाइट एंड ब्लैक दिखता तो नहीं है रात्रि में? मेरे को नहीं पता है तुम लोग कौन हो, है ना, मेरे को तो नहीं दिखता है। चलिए question number next, point number next, question कराएँगे अभी। देखिए कलचिड़ी को इंडियन रॉबिन कहा जाता है। इंडियन रॉबिन से प्रश्न आता है, ये देखिए ये कितना अच्छा पक्षी है और ये लगभग लगभग ये अपनी पूंछ को ऐसे ऐसे करता रहता है, देखा होगा ना आपके यहाँ होता होगा। तो ये इंडियन रॉबिन है। इंडियन रॉबिन पत्थरों के बीच में घोंसला बनाती है, ठीक है। घोंसला घास से बना होता है, उसके ऊपर पौधों की नाजुक टहनियाँ। यहाँ से प्रश्न आता है, ऐसा पक्षी बताइए जिसके घोंसले में बाल, नाजुक टहनियाँ, कपड़े चीथड़े मिलते हैं। कपड़े चीथड़े वहाँ भी मिले थे, ठीक है ना, जहाँ पर हमने अभी पढ़ाया था पिछला वाला पक्षी जो इंजीनियर वाला पक्षी था। लेकिन नाजुक टहनी जब वर्ड आ जाए दोस्तों तो याद रखना ये आपका कलचिड़ी ही होगा, ये कलचिड़ी ही होगा, याद रखना है। तो जो नाजुक टहनियाँ हैं इसका घोंसला मैं कह सकता हूँ डबल बेड समझो, यानी जो गद्दा ऐसा एकदम से। देखिए नाजुक टहनियाँ होती हैं, ऊन, बाल होते हैं, रुई होती है, ये सब बिछा होता है। तो आप बताओ ना, बिल्कुल लग्जरी वाला घोंसला, लग्जरियस घोंसला नेस्ट किसका होता है? ये कलचिड़ी का होता है, इंडियन रॉबिन का होता है। मतलब वो पत्थर भी बना सक, पत्थर में भी अंडे रख सकती है और वहाँ पर जो घोंसला तैयार होता है उसमें नाजुक टहनियाँ होती हैं, ऊन, बाल, घास, ये सब आपको मिलते हैं। चलिए ये कलचिड़ी आपने देख लिया, इंडियन रॉबिन। आइए यहाँ पर देख लेते हैं, सारे देखेंगे। बीवर पक्षी आ गया, खत्म होने वाला है वीडियो, लेकिन अभी तो बहुत कुछ है बाकी, क्योंकि क्वेश्चन तो बाकी है। और दोस्तों 10 से 12 क्वेश्चन लेंगे, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, मैं कहता हूँ दोस्तों। बहुत बढ़िया। देखो बीवर पक्षी में सभी नर पक्षी अपने घोंसले बनाते हैं। बीवर पक्षी में सभी नर घोंसले अपने पक्षी बनाते हैं। अच्छा बीवर को क्या कहते हैं, हिंदी में क्या कहते हैं? अच्छा मैं हट जाता हूँ, देख लो बीवर पक्षी देख लो, बीवर पक्षी देख लो, इसको जो है आप क्या कहेंगे, हिंदी में क्या कहेंगे? चलो भाई बताओ। बहुत सुंदर, बहुत आसान है। देखो बीवर पक्षी को, ये बीवर जो है ना, बीवर पक्षी है, ये दोस्तों आपका कभी-कभी टेलर वर्ड भी कहा जाता है, लेकिन इसको बया पक्षी भी कहा जाता है। क्या हिंदी में आपका बया पक्षी CTET में लिखकर आएगा और इंग्लिश वाले आप सेक्शन में जब देखोगे तो वहां पर बीवर भी लिखा होगा, तो आप परेशान ना हो। बीवर को आप बया से याद रखें, समझो बीवर पक्षियों में सभी नर बीवर अपने अपने घोंसले बनाते हैं। अब नर बीवर तो अंडे देगा नहीं, समझो मेरी बात को, नर तो भैया अंडे देगा नहीं, है ना, अंडे देगा नहीं। अब समझो कि नर बीवर जो होते हैं वो अपने अपने घोंसले बनाते हैं और मादा बीवर उन सभी घोंसलों को देखती है। समझिएगा, उनमें से जो अच्छा लगता है उनमें से कोई भी चार घोंसले बनाए और कहा कि चार घोंसले तुम्हारे लिए तैयार हैं, हम आपका इंतजार कर रहे हैं। मादा बीवर आती है, कहती है ये घोंसला नहीं होना चाहिए, ये मेरे लिए नहीं ठीक है, ये भी नहीं ठीक है, ये भी नहीं ठीक है। अंततः एक घोंसले, हाँ ये ठीक है, चल जाएगा। मतलब पूरी रंगबाजी के साथ जो है मादा पक्षी कहती है कि भैया ये वाला ठीक है। बीवर पक्षी बना बना के परेशान है केवल केवल अपनी डॉट डॉट के लिए, ठीक है। तो यहां बीवर पक्षी को बया पक्षी कहते हैं, मोटी मोटी बात, बीवर को बया पक्षी कहते हैं। बया पक्षी घोंसले का चुनाव करती है, मादा पक्षी घोंसले का चुनाव करती है, नर पक्षी घोंसले का निर्माण करते हैं, ठीक है। चलिए अगले फैक्ट पर आएंगे। फैक्ट लेते हैं कोयल, यह भी बहुत खतरनाक पक्षी है। चलो भाई बताओ आंसर क्या होगा, मतलब, अ, इसको फैक्ट को लिखिएगा तुरंत, आंसर तो अभी हम आपसे पूछेंगे, आंसर देखिए अभी आपसे पूछेंगे। बहुत कुछ है, बहुत कुछ बाकी है। अच्छा, हुक्म जमाती है अपना, जुलाही भी कहते हैं किसको भाई? चलो भाई, नखरे वाली चिड़िया, क्या बात है। कमेंट बॉक्स में कमेंट भर दिया आप लोगों ने, कमेंट बॉक्स में कमेंट भर दिया। फैक्ट पर आएंगे, फैक्ट क्या है। हाँ, वीडियो को लाइक करते जाना। मैं आपसे बस इतना कहना चाहूंगा कि अगर आपको टीचर बनना है, क्या अगर आपको टीचर बनना है तो मैं केवल टीचर ही बनाता हूं, शिक्षक और शिक्षिका सब्सक्राइब कर लें। नीचे मैंने प्लेलिस्ट को मेंटेन कर दिया, सारी प्लेलिस्ट की वीडियो आप देख लो, ऐसे ही मस्ती में बढ़ा के तेज स्पीड में सब कुछ क्लियर, एग्जाम फाइनल। कोयल पक्षी को हेडिंग में डालिएगा। कोयल पक्षी क्या है? कोयल पक्षी कहता है कोयल के काले पंख होते हैं, नई बात है क्या? बहुत आसान है। कोयल की आवाज कुहू कुहू होती है, ये एनसीईआरटी है ना एक्चुअल में, तो एनसीईआरटी से क्वेश्चन ऐसे ही आता है। ये अपनी मीठी आवाज के लिए ज्यादा प्रसिद्ध है। कोयल की अगर मैं बात कर लेता हूं तो कोयल से प्रश्न जो आता है ये आता है कि कौन सा पक्षी है जो अपना घोंसला नहीं बनाता है। पक्षी जो है ये अपना घोंसला नहीं बनाता है, तो घोंसले का निर्माण नहीं करने वाला पक्षी कौन है? कोयल है। अच्छा, इसके घोंसले का निर्माण कौन करता है? कौवा करता है, ठीक है ना, ये भी वही है, है ना, प्रेम, प्रेम वाला प्राणी है ना, कौवा यानी प्रेमी है इसका। और इसके जो है बच्चे को कौन पालता है? तो अंडे जो है भैया ये अपने कौवे के घोंसले में देती है। जैसे बच्चे बड़े होते हैं आवाज काव काव की बजाय आती है कुहू कुहू। कौवा लात मारता है, चल भाग, है ना, पता नहीं कहां से आ गया। चलिए अगले फैक्ट पर आएंगे। क्वेश्चन यहां पर फैक्ट का नाम है यहां पर कबूतर। चलिए यहां देखिएगा, कबूतर से दोस्त, दोस्तों क्या क्वेश्चन बनेंगे? हाँ बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। देखिए देखिए देखिए, अच्छा हाँ, जब अपन ग्रामीण परिवेश में जाते हैं तो कोयल चिढ़ती भी बहुत है। आप कुहू कुहू करोगे तो वो उतना ही तेज करती है ना, ऐसा मानता हूं मैं। देखिए कबूतर की क्या है, कबूतर देखिए कबूतर क्या है। कबूतर दोस्तों एक हेडिंग डालिएगा, कबूतर से चार से पांच फैक्ट आते हैं। एक तो आप, मैं आप, आपको बता देता हूं कि कबूतर से एक प्रश्न आता है कि ये बताइएगा कि शांति का प्रतीक कौन है। शांति का प्रतीक कौन है, पहला ये फैक्ट लिख लेना स्टार बना के, शांति का प्रतीक। दूसरा, दूसरा क्या बन सकता है, दूसरा बन सकता है दोस्तों अपना जो है सुनसान, सुनसान मकानों में, जब मकान वर्ड आ जाए, मकानों में घोंसला किस पक्षी का, ठीक है, ये आ जाए तो यहां पर आंसर दोनों का क्या हो जाएगा, कबूतर, और यहां पर भी कबूतर। आप समझिए, कबूतर की चोंच गुलाबी होती है, इसके पंख स्लेटी होते हैं और गुटरू गूं की आवाज इनकी होती है। बहुत नॉर्मल एनसीईआरटी का फैक्ट है, जैसे कुहू कुहू था। लेकिन दूसरी चीज आती है सुनसान मकान। आप अगर पुराने, अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में आते हो तो आप जानते होंगे कि जो आजकल के कुएं हैं, है ना, कुएं, ये आपके कुएं हैं ना, ये दोस्तों आपके क्या हैं, ये बंद हो जाते हैं जब बोरवेल खराब हो जाता है। पहले पट्टे वाले कुएं चलते थे, आज भी चलते हैं कहीं कहीं, तो वो खाली रहते हैं, उनके यहाँ उनके वहां पर घोंसले बनाते हैं। आप जाते होंगे, आप जो भी बहनें हैं, जो भाई हैं, वो हमेशा मंदिर और मस्जिद जाया करते होंगे, है ना। मंदिर में ऊपरी सतह पर जहां पर बहुत शांति रहती है वहां पर घोंसले बनते हैं, आपको पता है ना। तो शांति का प्रतीक है सुनसान जगह पर घोंसले का निर्माण। इसीलिए एक क्वेश्चन मैं लेता हूं, कबूतर अपना घोंसला कहां बनाता है? एक क्वेश्चन है आपके लिए, where does the pigeon make its nest? In the old houses, in the mountains, in the tree, in the roof. छत पर। बताओ क्या आंसर हो सकता है?
चलो भाई बताओ। ठीक है, बहुत बढ़िया। हाँ, डाकिया भी कहते हैं इसको पहले, अब तो कहाँ, अब तो इससे कह दोगे कि भैया मेरा पत्र लिए जाओ, कहे हट मेरे पास टाइम कहाँ है, प्रेम प्रसंग तुम करो और हमसे पत्र भिजवाओ, ऐसा कैसे हो सकता है, मेरा खुद नहीं टांका भिड़ रहा है। चलिए क्वेश्चन पॉइंट पर आएँगे। कबूतर अपना घोंसला कहाँ बनाता है? तो कबूतर अपने घोंसले की बात अगर कर लेते हैं मेरे लाल, तो कबूतर अपना घोंसला बनाता है पुराने मकानों में। रीजन क्या है, फैक्ट क्या है? फैक्ट इतना है कि शांति का प्रतीक है, ये शांति वाली जगह पर रहना चाहता है, इसलिए मंदिरों में, मस्जिदों में, पुराने कुएँ में और पुराने मकानों में, ये क्या है, ये यहाँ पर बनाता है। चलिए नेक्स्ट फैक्ट पर आएँगे। फैक्ट है दोस्तों पक्षी में चील। चील वर्ड हमेशा याद रखिएगा स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों में माना जाता है, इसलिए कभी भी यह ना समझे कि सर ने गलत लिखा हुआ है, चूहे खाती है। याद रखिएगा चील से एक प्रश्न आता है, मैं इसको बता देता हूं, तो आप कुछ भी लिखो। तो हेडिंग डालिएगा चील, हेडिंग क्या डालेंगे, चील डालेंगे। हेडिंग चील डालेंगे तो चील चूहे खाती है, यानी यह खाता है। उसकी पूंछ लंबी होती है, उसकी पूंछ खांचेदार होती है, लंबी होती है, यानी जिसमें खांचे होते हैं, ये आप देख रहे हो, ये चील है। चील गिद्ध से बहुत अलग होता है, यानी आप चील की बात करोगे तो चील गंजी नहीं होती है या गंजा नहीं होता है। चील पक्षी एक ऐसा है जो गंजा नहीं है, गिद्ध पक्षी ऐसा है, बाज पक्षी, गिद्ध ऐसा है जो गंजा होता है। चील और बाज गंजे नहीं होते, ठीक है। चलिए, ये पूंछ अगर क्वेश्चन में आ जाए, ये खांचे, ये प्रश्न आ चुका है, CTET का प्रश्न है कि ऐसा पक्षी कौन है, ऐसी पक्षी की प्रजाति बताइए जिसकी पूंछ खांचेदार या खारचेदार होती है और वो अपने भोजन में चूहों को शामिल करती है। उसका डाइट प्लान बड़ा तगड़ा है, है ना। तो इसका डाइट प्लान बड़ा तगड़ा है, यानी आंसर में हमेशा चील मारिए। चील सबसे ऊँची डाल पर अपना घोंसला बनाता है। अब मैं बात आपको याद दिला देता हूँ, हमेशा याद रखिएगा, जब भी, जब भी बात आए कौवा, तो कौवा भी ऊँची डाल पर घोंसला बनाता है, तो कौवा ही मारिए। चील ऑप्शन में अगर नहीं है और कौवा चील ऑप्शन में है तो विवाद खड़ा होगा, तब आप चील मारिएगा, ठीक है ना। ऊँची उड़ान के लिए चील जाना जाता है, लेकिन हमेशा तक अभी तक CTET यही पूछता रहा है, तो फिलहाल ये आपको याद रखना है। चलिए, चील हमसे चार गुना अधिक देख पाता है। अगर मैं यहाँ पर थोड़ा सा चला जाऊँ तो पीछे चला जाऊँ तो कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से।
क्योंकि अगर दिक्कत हो गई तो कोई दिक्कत नहीं। देखिए मैंने क्या पढ़ाया था, तीन ऐसे पक्षी हैं, एक है चील, एक है बाज और एक है गिद्ध। यानी चील, बाज और गिद्ध मनुष्य से चार गुना ज्यादा देख पाते हैं। हम लोग अगर एक गुना देखेंगे तो मनुष्य से चार गुना तेज कौन देखेगा? ये तीन पक्षी देखेंगे, ये तीनों पक्षी है ना, ताऊ चाचा जीजा फूफा। आइए अगले फैक्ट पर आएंगे। हम कहां पर थे? हम थे दोस्तों यहां पर, हां पढ़ते चलिएगा, यहां पर थे। चील हमसे चार गुना अधिक देख पाता है। चील का घोंसला सबसे बड़ा घोंसला होता है, सबसे चौड़ा। ये फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगर सबसे बड़ा घोंसला पूछा जाए, सबसे तगड़ा घोंसला पूछा जाए तो क्या होगा? बोलो, कोई दिक्कत, कोई समस्या? आंसर होगा चील। चार से पांच फीट का, दोस्तों याद रखिएगा। एक फैक्ट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, ये फैक्ट केवल एक ही है, दुनिया में एकमात्र पक्षी ऐसा है जो एक बार घोंसला बना लिया और उसको सालों भर यूज करता है। देखो हर पक्षी, चाहे मैना हो, चाहे कौवा हो, चाहे तोता हो, ये पक्षी साल में एक बार बनाते हैं और क्या करते हैं, उसमें बच्चे देते हैं और पक्ष, उसमें से बच्चे जब उड़ जाते हैं तो उस घोंसले को खत्म कर देते हैं। यानी एक पक्षी हमेशा एक ही बार घोंसले का निर्माण करके और उसको उसी साल खत्म कर देगा। दूसरे साल अगर फिर से बच्चे देंगे तो फिर से घोंसला नया बनेगा। लेकिन एकमात्र ऐसा पक्षी है चील जो कभी भी नया घोंसला दूसरा नहीं बनाता है। चार से पांच, पांच फीट का चौड़ा घोंसला ये होता है, क्योंकि कभी कहा जाता है कि सबसे बड़ा घोंसला चील का होता है, चार से पांच फीट का, पूंछ लंबी होती है, खारचेदार होती है, चूहे को खाता है, चार गुना तेज देखता है मनुष्य से, और अपना घोंसला हर साल यूज करता है एक बार बना के। ठीक है ना? बोलो, कोई समस्या कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आते हैं अगले फैक्ट पर, बहुत इंपॉर्टेंट। अगले फैक्ट पर आएंगे, उसके बाद अपन क्या करेंगे, उसके बाद क्वेश्चंस लेना शुरू करेंगे, उसके बाद क्वेश्चंस लेना शुरू करेंगे। चलिए सब तैयार हो, दस क्वेश्चन करेंगे, सब तैयार हो? एक बार हमें क्या कर ले, एक बार हमें यहां पर कमेंट बॉक्स में बता दें कि हां सर तैयार है, रेडी है, कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> चलिए भैया बहुत बढ़िया। मेरे लाल देखिए, वीडियो को लाइक नहीं किया कोई दिक्कत नहीं है, मोटिवेशन अगर आपको हमसे चाहिए हमें भी चाहिए होता है। बात सिंपल सी है। कुछ बहनें अभी आई हैं, कुछ भाई हमारे आए हैं, वो उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उससे भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मुझे लगता है कि CTET को क्रैक करना बहुत जरूरी है। आइए पॉइंट पर आएंगे, वर्ड्स में हेडिंग डाल लीजिएगा कौवा। कौवा की बात करें तो कौवा क्या है? काले रंग। अब ये तो NCERT लाइन होती है। कौवा क्या होता है? काले पंखों वाला होता है। आपको कहोगे सर ये कौन सी नई बात बता दी। काव काव करता है, ये भी कौन सी नई। कबूतर गुटरू गू करता है, कोयल कुहू कुहू करती है, कौवा काव काव करता है, ये कौन सी नई बात है। मैं कहता हूं चलो ठीक है।
कौवा ऊंची डाल पर, मैंने कहा था ना विवाद है, चील भी ऊंची डाल पर, कौवा भी ऊंची डाल पर, चुनाव एक करना है क्वेश्चन के ऑप्शन के हिसाब से, ठीक है। कौवे के घोंसले में सबसे मोस्ट फैक्ट यही कौवे से पूछा जाता है। सबसे मोस्ट फैक्ट क्या है, अब तक क्वेश्चन में क्या आया है कि ऐसा कौन सा पक्षी है जो अपने घोंसले में लोहे के तार का यूज करता है, तो हो जाएगा कौवा। ऐसा कौन सा पक्षी है जो अपने घोंसले में नाजुक टहनी यूज करता है, हो जाएगा कलचिड़ी। ऐसा कौन सा पक्षी है जो अपने घोंसले में कपड़े का चीथड़ा यूज करती है, बताइएगा, जल्दी बताइएगा। कपड़ों का चीथड़ा, वही इंजीनियर वाला है ना, याद आ गया दोस्तों। ऐसा कौन सा पक्षी है जो नर पक्षी घोंसला बनाता है, मादा चुनाव करती है, बया। ऐसा कौन सा पक्षी है पूछ ले कि जो पत्तों को सिलकर घोंसले बनाती है, तो हो जाएगा दर्जिन। ऐसा कौन सा पक्षी है जो तने को छेद करके घोंसला बनाती है, कटफोड़वा। और यहां पर देखिए ऐसा कौन सा पक्षी है जो अपने घोंसले में लोहे के तार का इस्तेमाल करता है, तो यह है कौवा है। और इसलिए याद रखिएगा कोयल कौवा के घोंसले में अंडा देती है। ऐसा कौन सा पक्षी है जो कोयल के बच्चों को पालता है, वो है कौवा। और ऐसा कौन सा पक्षी है दोस्तों जो बहुत चालाक है, नोट करिएगा। ऐसा कौन सा पक्षी है जो बहुत चालाक है, नोट करिए फटाफट। यानी केवल एक ही पक्षी है जिसको चालाक पक्षी कहा गया, चालाक पक्षी कहा गया, और वो है कौवा। चलिए बहुत सुंदर, जितने बच्चे देख रहे हैं उन सभी का स्वागत है। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, क्या बात है। ए, एक क्वेश्चन आ रहा है कि सर ऐसा को क्या है जो लोहे का, मतलब लोहा, लोहा क्यों अपने घोंसले में रखता है? अब मुझे इस पे ना रिसर्च करनी पड़ेगी कि ये कौवा जो है मेरे लाल, मेरे फूफा, इसमें जो है ये घोंसले में तार क्यों रखता है? ये कहीं पूर्व जन्म में कहीं, अ, इलेक्ट्रीशियन तो नहीं था? तो इसलिए यहाँ पर आपको याद रखना है, कोई फालतू के क्वेश्चन करने से पहले ये समझो कि अगर तार रखता है तो मजबूती के लिए रखता होगा, क्योंकि उसका मानना है कि वो चालाक पक्षी है। और मजबूती है, देखिए हर पक्षी में कुछ ना कुछ अलग होता है, उसका स्वभाव, और उसके स्वभाव में यह है कि नहीं बि-, बिना इसके नहीं बन सकता है। आइए फैक्ट नेक्स्ट। बच्चे के क्लास पूछ रहा है सर कितने बजे क्लास? सुबह बेटा 11 बजे क्लास। मेरे हर बहन हर भाई को मैं बता देना चाहता हूँ सुबह 11 बजे और 9 ए एम पर मैथ चलती है, ठीक है। 9 ए एम से शुरू होती है, रात के 10-11 बजे आपको क्लासेस मिलती रहती हैं सारे सब्जेक्ट की। आइए वर्ड्स में डालिएगा यहाँ पर कुछ 3 से 4 चीजें, फिर हम चलते हैं क्या, फिर हम क्वेश्चन पर चलते हैं। सारे बच्चे क्वेश्चन के लिए तैयार हो जाइए। लास्ट फैक्ट देख लीजिएगा। पक्षियों के पंख अलग-अलग रंगों व डिजाइन के होते हैं, बात खत्म। उनके पंख उड़ने में मदद करते हैं, बात खत्म। इतना ही नहीं, पंख ये क्या है, ये, ये चैप्टर का नाम है पंख, क्योंकि हो सकता है स्टेटमेंट में पंख जो है पूछ ले।
इतना ही नहीं, पंख उनके शरीर को गर्म भी रखते हैं। समय समय पर पक्षियों के पुराने पंख झड़ जाते हैं और नए पंख आ जाते हैं। ये तीन फैक्ट मैंने इसलिए बताया क्योंकि पंख जो है, ये पंख से स्टेटमेंट आ जाए कि निम्नलिखित में कौन से ऑप्शन, कौन से कथन सही है, कौन से कथन गलत है। ठीक है, चलिए आते हैं प्रश्न पर। और कितने बच्चे यहाँ पर हैं, कितने बच्चे सबसे ज्यादा स्कोर करेंगे, यानी आने वाले प्रश्न है, प्रश्नों की संख्या ध्यान दीजिएगा, प्रश्नों की संख्या कितनी है, मुझे लगता है जहाँ तक प्रश्नों की संख्या दस होगी, क्वेश्चन की संख्या नहीं पड़ी है, प्रश्नों की संख्या पूरी दस है और दस में कितना स्कोर होगा ये आपके लिए। मैं क्वेश्चन से हट जाता हूँ जिससे हिंदी और इंग्लिश का दोनों आप देख पाओ। बताओ, बहुत सुंदर। चलिए ठीक, एक छोटे से पेड़ या झाड़ी की शाखा से लटकने वाला घोंसला बनाने वाला पक्षी कौन है? अब मैं जरा थोड़ा सा आपको ऊपर ले जाता हूँ। हाँ, ये देखिए, ये लटक रहा है, दुनिया में एकमात्र पक्षी जो लटकता हुआ घोंसला बनाता है। हेडिंग क्या है ये देखिए, यहाँ पर क्या है, सकरखोरा अपना घोंसला किसी छोटे पेड़ या डाली पर लटकता हुआ बनाता है और इसी सकरखोरा को क्या कहते हैं, सनबर्ड कहा जाता है दोस्तों। इसलिए हमेशा याद रखिएगा क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, सनबर्ड, यानी सनबर्ड देखिए सूर्य पक्षी या सकरखोरा हो जाएगा। आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ये सूर्य पक्षी दोस्तों है, सूर्य पक्षी एग्जाम में आ सकता है सकरखोरा, तो सकरखोरा वाली हेडिंग बनाइए ना, उसमें आगे कोष्टक में लिख लीजिएगा सूर्य पक्षी। मैंने वहाँ बताया था ना आपको सनबर्ड, तो सनबर्ड को हिंदी में सूर्य पक्षी कहेंगे, नहीं तो गलत कर दो। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। वह पक्षी जो दिल्ली में सामान्यतः, दिल्ली में देखिए ध्यान दीजिएगा, इसमें एक जगह दे दी केवल। अब ये दिल्ली में पूछा गया था सीटेट में, लेकिन हो सकता है आपके क्वेश्चन में आपको भ्रमित करने के लिए दे दिया हो, जरूरी थोड़ी ना ये दिल्ली का प्रश्न है, मेरे घर में भी तो है, या हो सकता है आपके भी शहर का तो क्वेश्चन हो सकता है। कहता है वह पक्षी जो दिल्ली में सामान्य रूप से दिखाई देता था, परंतु अब इस चिड़िया के बारे में सामान्य सामान्य रूप से जागरूकता बढ़ाने हेतु एक विशेष दिन मनाया जाता है, क्योंकि शहरीकरण के कारण यह दुर्लभ हो गई है। बिल्कुल मेरे शहर से भी जो है ये दुर्लभ हो गई है, आपके भी शहर से दुर्लभ हो गई है, लेकिन कम मात्रा में है। तो दिल्ली को यहाँ पर टारगेट किया गया और उस चिड़िया का नाम है गौरैया, यानी उस चिड़िया का नाम क्या है, गौरैया है। आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी ऑप्शन नंबर फोर स्पैरो के साथ चली चला जाएगा, क्योंकि गौरैया के लिए हम इस क्वेश्चन को लॉक करेंगे। अच्छा, मैं बस आपके लिए एक क्वेश्चन यहाँ से निकालता हूँ।
ठीक है, एक क्वेश्चन निकालता हूँ कि ये बताओ कि गौरैया दिवस कब मनाते हैं? ठीक है, गौरैया दिवस कब मनाते हैं, फटाक से बताएँगे। एक क्वेश्चन यहाँ पर, क्योंकि क्योंकि शहरीकरण के कारण यह दुर्लभ हो गया है और बताते हैं कि बढ़ाने हेतु एक विशेष दिन मनाया जाता है, तो गौरैया दिवस ध्यान दो, यह भी एग्जाम में पूछा जाता है, गौरैया दिवस कब मनाते हैं, तो आंसर हमारा क्या होना चाहिए? आंसर हमारा होना चाहिए 20 मार्च। आंसर क्या होना चाहिए? 20 मार्च होना चाहिए, इसलिए आंसर हमारा डी होगा। ठीक है, चलिए आते हैं क्वेश्चन फैक्ट पर, नेक्स्ट पर, क्वेश्चन नेक्स्ट। चलिए, मुझे लिखना पड़ता है और क्वेश्चंस के हमेशा कमेंट बॉक्स में हम ही लिखा करते हैं, कोई एडिटर वगैरह नहीं है, मैं देख, देखता हूं, लिखता हूं मैं खुद। चलिए क्वेश्चन फैक्ट पर आते हैं नेक्स्ट। पक्षियों की उस प्रजाति का नाम क्या है जिसमें नर पक्षी अनेक सुंदर घोंसले बनाते हैं और मादा पक्षी उसमें से केवल एक घोंसला चुनते हैं और उसमें अंडे देते हैं। मतलब मैंने कहा कि अगर आप कलचिड़ी की बात करोगे तो ये कलचिड़ी इंडियन रॉबिन है, ये पत्थरों में और नरम टहनियां। सकरखोरा की बात करोगे तो ये सकरखोरा अभी मैंने देखा है कि सकरखोरा हमेशा लटकता हुआ घोंसला बनाती है। दर्जिन चिड़िया हमेशा पत्तों को सिलकर बनाती है और बया चिड़िया, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा क्या? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि यही एक ऐसा चिड़िया, ऐसी चिड़िया है जिसको बीवर चिड़िया कहा जाता है, बया कहा जाता है, जो घोंसले का निर्माण नर पक्षी करता है और बया उसको क्या करती है, मादा उसको चुनती है। आइए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, इसको मैंने पढ़ाया भी है, अब देखिए क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन पर आ गए ना, क्वेश्चन पर आ गए। Name of the bird whose eyes are on the front like humans, यानी ह्यूमन की तरह फ्रंट पर होती हैं, चेहरे पर होती हैं, केवल एकमात्र पक्षी है और उसका नाम क्या है? ऑप्शन नंबर ए कहता है चील, ऑप्शन बी कहता है बाज, ऑप्शन सी कहता है गिद्ध और ऑप्शन डी कहता है उल्लू। कमेंट करिए, फास्ट कमेंट दोस्तों, बहुत तेजी से। चलिए बताइए। मैं कहता हूँ दोस्तों कि अगर आउल आप मार रहे हो ऑप्शन नंबर डी, तो बिल्कुल सही इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्या है? ऑप्शन नंबर डी है। उल्लू क्या है? उल्लू इस क्वेश्चन का आंसर होगा। उल्लू से क्या फैक्ट बन सकते हैं कि लगभग 270 डिग्री गर्दन घुमा सकता है। अगर देखा जाए तो सुनसान और सूखे पेड़ों पर यह रहता है। और अगर देखा जाए ये हमेशा ब्लैक एंड व्हाइट चीजों को देख सकता है, ब्लैक एंड व्हाइट चीजों को देख सकता है दोस्तों। और अगर ये देख सकता है, ये क्या है? ये एक रात्रिचर प्राणी है। क्या है? रात्रिचर प्राणी है। और इसकी आँखें क्या होती हैं? इसकी आँखें होती हैं सामने की तरफ होती हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा फोर। नेक्स्ट, आउल।
चलिए बताइए, बोलिए आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आप सभी के बहुत बच्चों के कमेंट आते हैं, घर से आपके प्यार मिलता है। चलिए, आपके माता पिता जो हमें प्यार देते हैं, मतलब इवन बच्चे तो देते हैं, आपके परिवार भी हमें प्यार देते हैं, उन सभी को नतमस्तक प्रणाम है। और क्वेश्चन आता है आपके लिए अगला कि तीन पक्षियों का वह समूह जिसका प्रत्येक सदस्य वस्तुओं को हमारी तुलना में चार गुना अधिक दूरी स्पष्ट देख सकता है। मैंने आपसे बोला था कि अगर कोई वस्तु हमें दो मीटर की दूरी से दिखाई देती है, ध्यान दीजिएगा, अगर कोई वस्तु हमें दो मीटर की दूरी से दिखाई देती है तो वो हम कह सकते हैं पक्षी आठ मीटर की दूरी से देख सकते हैं। अगर हम एक मीटर देख सकते हैं तो वो चार मीटर देखेंगे। अगर हम चार मीटर देखेंगे तो बताओ कितना देखेंगे। हम ये कह सकते हैं बाज, चील और गिद्ध ऐसे केवल तीन पक्षी हैं जो हमसे चार गुना दूरी ज्यादा देख सकते हैं, चार गुना दूरी ज्यादा देख सकते हैं। इनकी जो साइट की क्षमता होती है, याद रखिएगा, ये जो देखने की क्षमता होती है ये हमसे चार गुना ज्यादा देख सकते हैं, ठीक है ना। चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है? और ये अपने पाँच मित्रों में हर बहन हर भाई से ये वादा करिए नीचे कमेंट बॉक्स में कि पाँच मित्रों में शेयर जरूर वीडियो कर दे, जिससे पक्षी का कोई भी कॉन्सेप्ट मुझे, मुझे दोबारा ना पढ़ाना पड़े। मैं इतनी रिक्वेस्ट आपसे करता हूं। मैं जानवर को लेके आऊँगा तो जानवर एक बार में खत्म हो जाएँगे। मैं लोक, लोक त्योहार लेकर आऊँगा जिसमें हर राज्य की परंपरा, मैंने देखो पकवान पढ़ा दिया है, ठीक है ना, सारे लोक परंपराएँ एक वीडियो में मिल जाएँगी, सारे जानवर एक वीडियो में मिल जाएँगे, सारे पौधे एक वीडियो में मिल जाएँगे। क्या चाहिए आपको, सब कुछ मिल जाएगा। आइए, अपनी गर्दन को झटके से आगे पीछे करने वाला पक्षी कौन सा है? झटके से आगे पीछे करने वाला पक्षी है मैना है, यानी इसको ऑप्शन नंबर किसके साथ, फोर के साथ लॉक करेंगे। कभी ऑप्शन में कौवा आ जाए तो कौवा मत मार देना। अगले फैक्ट पर आएँगे। अगला फैक्ट हमारा क्या है, अपनी गर्दन को पीछे तक घुमा सकने वाला पक्षी कौन सा है? कमेंट कीजिएगा। पीछे तक, it is word that can turn is neck backward कहता है दोस्तों। एक ऐसा भी क्वेश्चन बीच में आ सकता है, हो सकता है आपसे ना हो, चलिए हो सकता है कि क्वेश्चन में आप सारे कर लें। देखो अपनी गर्दन को पीछे तक घुमा सकता है तो क्वेश्चन में कुछ भी आ जाए उल्लू मार लीजिए, क्योंकि ऐसा पक्षी एकमात्र ही है जो सबसे ज्यादा क्या करता है, उल्लू ही कर, कर सकता है, जिसको 270 कह सकते हो। आइए क्वेश्चन पर आएँगे। देखिए ये क्वेश्चन बहुत अलग ले लिया मैंने, और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा भी गया है, पिछली तीन शिफ्ट में आया हुआ है। मुझे लगता है कि आपको ये जानना चाहिए। चलिए बहुत अच्छे। किस प्रकार के पक्षी की चोंच मीट को काटने और खाने के काम आती है, यानी कौन सी ऐसी चोंच है? एक तो तिकोने आकार की चोंच है, एक सीधे और पतली चोंच की है, एक हुक जैसी चोंच है और एक है लंबी पतली सुई जैसी चोंच। लंबी पतली सुई जैसी, देखिए हर तरीके की चोंच होती है। जैसे आप लंबी सुई जैसी चोंच आप देखोगे तो दर्जन चिड़िया की मिल जाती है। तो दर्जन चिड़िया इस तरीके का काम नहीं करती, बल्कि हाँ हुक जैसी जो चोंच होती है, अगर आपको मैं दिखाना चाहूँ, जैसे हुक जैसी चोंच कौन किसकी हो सकती है, ये देखिए, ये आप देख रहे हो, ये पक्षी इनकी होती है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो आपको और मिल जाएगा। ये देखिए, ये देखिए हुक जैसी चोच होती है, नीचे की तरफ मुड़ी होती है, जो यहाँ पर मीट को काटने के लिए होता है, ठीक है ना। तो इसलिए आपको याद रखना है। चलिए आइए क्वेश्चन पर आते हैं और क्वेश्चन आता है अगला, कौन सा पक्षी है जो बच्चे पैदा कर दूध पिलाता है? बड़ा अच्छा प्रश्न है कि ऐसा भी कोई पक्षी है जो बच्चे पैदा करता है और दूध पिलाता है। समझो पहले कॉन्सेप्ट, पक्षियों का कॉन्सेप्ट समझिएगा। पक्षियों का कॉन्सेप्ट, एक बच्चा मुझसे कल मैसेज कर रहा था कि सर हमें ये समझ में नहीं आया, क्योंकि टेलीग्राम ग्रुप पर एक मैंने क्वेश्चन डाला था, उस बच्चे ने कहा कि सर ये नहीं समझ में आया। टेलीग्राम पर हम टेस्ट भी ले रहे हैं, टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए आपको सर्च क्या है, G U R U J I space W O R L D, तो वहाँ पर ऑप्शंस क्लिक करने होते हैं और आपका क्वेश्चन सही होता है या गलत होता है आपको तुरंत पता चल जाता है। तो ये टेलीग्राम है। अब समझिएगा यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट समझो, जिन पक्षियों के कान आपको बाहर की तरफ, कान अगर बाहर की तरफ हैं, कान अगर बाहर की तरफ दिखते हैं, बाहर दिखते हैं, समझो दिखते हैं, तो यहाँ का आप सिंपल सा फंडा याद रखो, जो भी पक्षी यानी जो भी पशु, पशु की बात कर लें या पक्षी की भी बात कर लो, तो आप एक फैक्ट हमेशा याद रखो, जिनके कान बाहर दिखते हैं वो हमेशा बच्चे देते हैं। पहला, बच्चे देते हैं, ये नोट कर लो। और जिसके कान आपको बाहर, यानी कान बाहर नहीं दिखते, कान आपको बाहर अगर ना दिखें तो आप क्या करेंगे, तो वो पक्षी हमेशा अंडे देते हैं, अंडे देते हैं। अब आप कहोगे सर एग्जाम्पल बताओ, नोट कर लेना, ये मैंने पीडीएफ में शामिल नहीं किया था, हो सकता है इस भूल हो गई हो। कान बाहर दिखते हैं, बच्चे देते हैं, मतलब आप अपने आसपास देखिएगा, जो भी भैंस है कान बाहर दिखते हैं सर, हाँ दिखते हैं। गाय है कान बाहर दिखते हैं, हाँ दिखते हैं। गाय भैंस बकरी है दिखते हैं सर, हाँ दिखते हैं। कान जिसके बाहर है वो बच्चे ही पैदा करेंगे। जैसे मनुष्य, मनुष्य के कान बाहर हैं, हाँ दिखते हैं, तो मनुष्य में क्या हो जाएगा, फीमेल जो है क्या करेगी, हमारी माताएँ जो है हमें जन्मा हुआ है तो हम बच्चे से ही तो है ना, तो हम बच्चे हैं। तो इसलिए हमने क्या, बिल्कुल एकदम से देसी भाषा में समझाता हूं, कोई टीचर इस तरीके की बात भी नहीं कर सकता। मैं कहता हूं कि अगर हमारे कान मनुष्य की तरह है, हमारी मां ने हमें जन्म दिया है, तो क्या ना मैं बच्चा ही तो हुआ हूंगा एक समय, ठीक है ना। तो इसलिए गाय भैंस बकरी या मनुष्य है जिनके कान बाहर की, बाहर की तरफ दिखते होते हैं, वो बच्चे हमेशा प्रजनन करते हैं। लाइक दूसरा, कान अगर बाहर नहीं दिखते हैं वो अंडे देते हैं। लाइक अगर हम बात करें सारे पक्षी, चाहे वो कबूतर हो, यानी मैं यहाँ पर पक्षी लिख देता हूँ। पक्षी में वो चाहे कबूतर हो, चाहे वो कौवा हो, चाहे वो कोई हो। लेकिन ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, क्योंकि आप कहोगे कि सर एकमात्र पक्षी है, तो ये बताओ इस पक्षी की बात करें। अब देखो जिसके कान अगर होंगे तो वो बच्चा देगा और वही दूध भी पिलाएगा। जो बच्चा देगा वो दूध पिलाएगा, बात क्लियर। जो अंडा देगा वो दूध नहीं पिलाएगा, बात क्लियर, क्योंकि उसके कान नहीं दिखते हैं, फंडा क्लियर। लेकिन ये तो पक्षी है, ये तो दोस्तों दूध पिलाता है, आप कहोगे। तो समझो कि उसके कान होते हैं। चमगादड़ की बात मैं कर रहा हूँ, ऑप्शन नंबर ए की बात कर रहा हूँ। चमगादड़ कान दिखते हैं, लाइक वो पूरी तरीके से क्या होता है, चूहा ही तो होता है, बस पंख लग गए, ऐसे समझ लो। ठीक है, समझ में आ गया, बहुत बढ़िया। तो आंसर क्या हो गया, ए, जिसके कान बाहर की तरफ दिखेंगे वो हमेशा स्तनधारी की तरफ आएगा, मनुष्य भी स्तनधारी है। नेक्स्ट, बहुत बढ़िया, चलो भाई क्वेश्चन है नेक्स्ट, वह कौन सा ऐसा पक्षी है जो अपने साथी के वियोग में अपना प्राण त्याग देता है? यह क्वेश्चन बहुत अच्छा प्रश्न है, मुझे लगता है कि हर बहन हर भाई को जानना चाहिए कि ये अगर आप देखते भी हो तो भी आपने देखा होगा कि कहीं ना कहीं एक पक्षी जा रहा होता है, इन दो पक्षी हमेशा पेयर में ही, इनका क्या होता है कि ये हमेशा पेयर में ही उड़ते हैं, या तो ज्यादा होंगे तो भी उनके पेयर होंगे, या तो वो आठ की संख्या में होंगे, सोलह की संख्या में होंगे, है ना, हमेशा पेयर में ही होंगे। अगर वो दो होंगे तो कभी एक नहीं होगा, हमेशा दो होंगे। यानी अगर वो जा रहे होते हैं उड़ते समय उनके बीच में अगर कोई तार आ गया बिजली का और वो खत्म हो गया एक, तो हमेशा याद रखना कि अगर एक खत्म हो गया तो थोड़ी देर में एक दो मिनट में वो भी खत्म हो जाएगा, वो भी अपने प्राण त्याग देगा। अपने वियोग में यानी अपने साथी के वियोग में प्राण त्यागने वाला केवल सारस ही होता है। यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, चलिए, बहुत सुंदर, बताओ। चलिए तो जितने भी बच्चे हमें देख रहे हैं GURUJI WORLD EXAM STUDY पर, वो टेलीग्राम ग्रुप पहले ज्वाइन कर लें। क्या कर लें मेरे लाल? टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें सबसे पहले। मैं कहता हूँ कि आपको कोई भी दुविधा नहीं होगी, क्लिक कर लें, लिंक को मैं दे रहा हूँ, इस लिंक को क्लिक कर लें। और जो भी परिवार हमें देख रहे हैं, मैं कहता हूँ ये पक्षी टॉपिक वाला जो पक्षी है, यानी टॉपिक जो है ये पक्षी वाला है, ये कैसा लगा, मैंने कैसा पढ़ाया है। आप अगर इसको देखना चाहते हो तो मेरी मेहनत आप देखिए। पहले पूरे लास्ट में हमने क्वेश्चन कराए हैं, हमने चील को लिया है, हमने क्वेश्चन बीच बीच में भी लिए हैं, चाहे वो देखिए इसका पूरा एक वो बन जाना चाहिए, नोट्स बन जाना चाहिए। देखिए चील को मैंने लिया है, ठीक है ना, इस कबूतर, कौवे को लिया, चील को लिया, इसके बाद मैंने जो है कबूतर को लिया है, कोयल को लिया है, बीवर पक्षी को लिया है, कलचिड़ी को लिया है, सारे नोट्स बन जाने चाहिए। वीडियो, हाँ, उल्लू को मैंने लिया है, सारे फैक्ट, फाख्ता पक्षी को लिया है, मैंने मैना को भी लिया है। एक चीज में आप देखते जाओ, प्रश्न भी बीच में लिए हैं, गौरैया को लिया है, फैक्ट क्या बनेंगे, सकरखोरा जिसको सनबर्ड कहा जाता है, मैंने उनको भी लिया है, ठीक है ना। साथ ही साथ आपने पक्षियों के बारे में दर्जन चिड़िया मैंने ली है, कठफोड़वा चिड़िया मैंने ली है, चीलबाज गिद्ध मैंने लिया है, इसके साथ क्वेश्चंस भी बीच में लिए। इसके साथ मैंने गिद्ध के साथ मैंने क्या लिया है, गिद्ध के साथ मैंने लिया है दोस्तों, आ, मोर को लिया है। मतलब मैं ये कह सकता हूं कि इन सभी पक्षियों में हमने इन सारे पक्षियों के साथ साथ और भी बहुत सारे पक्षी कराए हैं, तो इनका एक क्या कर लेना है, क्वेश्चन का तरीका भी लिया है, इनका सब एक नोट्स बन जाना चाहिए, है ना। बहुत मेहनत लगती है चीज़ों को डेकोरेट करने में, चीज़ों को आप तक पहुंचाने में और आपके हृदय से उन चीज़ों को सेट करने में, क्योंकि वो दिमाग में अगर एक बार जाती हैं तो मुझे लगता है कि आप उन तक पहुंचकर उन्हें कभी ना भूल पाएं, ठीक है ना। जितने भी परिवार हमें देख रहे हैं, प्यार हमें मिलता रहेगा हमेशा की तरह, और यूं ही मुस्कुराते रहिएगा आप, क्योंकि हाँ, शाम को सात बजे जुड़ना ना भूलें, शाम को सात बजे जुड़ना ना भूलें। सात बजे आपकी एक नई टॉपिक की क्लास होगी, उसके बीच में आपको मैथ, इंग्लिश, अन्य अन्य सब्जेक्ट आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। Love you guys, thanks for watching video. GURUJI WORLD EXAM STUDY, Vande Mataram, इंकलाब जिंदाबाद। टेलीग्राम का लिंक आप देख लीजिएगा, मैं नीचे इस डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, या इसी टेलीग्राम ग्रुप की मैं बात कर लेता हूँ, मैंने एक लिंक आपको व्हाट्सएप इस पर कर दी है। CTET एग्जाम डेट में कितना टाइम लगेगा? CTET एग्जाम डेट आ चुकी है, बीस तारीख है, बीस अगस्त। Thank you.